सोनीपस से बीज़ेपी के उमीद्वार मोहलाल बढूली लगातार चुनाओ परचार परसार में तेजी ला रहे हैं मोहलाल बढूली सोनीपस मिधान सभा के अलग-अलग कारीकरमों में भाग ले रहे हैं और उन्होंने बीजेपी के पक्ष में रोट डालने की अपील मददाताओं से की है इस दोरान मुहलाल बढ़ोली ने कहा कि बीजेपी पार्टी ने नहीं देश की जन्रता ने 400 पार का संकल्प लिया है सोनी पर लोकसभासी से उमीदवार को लगातार चन्रता का समर्सर मिल र यहीं देश की 140 करोड की जन्ता ने लिया है कॉंग्रेस पार्टी द्वारा ब्राह्मन चेहरे पर दाव लगाया गया है इस पर उन्होंने कहा कि जाती वाद ना हमारे विचार में है ना संसकार में है वो कॉंग्रेस पार्टी की विचाधार का उमीदवार है और मैं राश्ट्रवाद की राजनिती करते हैं जनकल्यान की अनेक नीतिया बनाने का काम करेंगे नए भारत की निर्मान का काम करेंगे देश को विक्सित राश्ट्र बनाना है इसी विचार को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं यह 400 पार का नारा नहीं है यह लोगों का संकल्प है और देश की 140 करोड जनता ने यह संकल्प लिया है कि अब की बार 400 पार प्रिसरी बार मोधी सरकार यह जनता का नारा है और जनता इसको पूरा करेगी और जनता पूरा अशिरवाद भारतिय जनता पार्टी के यससासुई पर्दार मंटरि अंत्रशक्रों की विचारदार्पिय। बीजेपी के विपक्षी दल है वो लगातार महंगाई के मुदे पर विकास के मुदे पर आपको भेटने का प्यास है वो कर रहे हैं कि महंगाई बढ़ी है वर्ष्टाचार है वह बढ़ा है इलेक्रोल बॉंड को लेकर एक बड़ा मुदा है वो बना रहे है यह जो जिस परक जो हमें मिला है एक तरफा वातावण भार्थे जन्ता पार्टी का परदानमंतिर इंद्रेशन गोल जी के नाम का है